Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 3 मार्च तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। साथ ही फ्रेंड्स एक बात और है, जो भी एस्पिरेंट्स हमारे, अ, काफ़ी टाइम से Current Affairs देख रहे हैं उनको मालूम होगा कि हम हमेशा से आपको इस बात पर जोर देते हैं कि आप Current Affairs के खुद के नोट्स बनाइए, पीडीएफ पर ज़्यादा डिपेंड मत रहिए। लेकिन कुछ एस्पिरेंट्स की मजबूरी भी है, उन्होंने ये कहा कि हमको जो है समय नहीं मिल पाता है, हम और भी काम में इंगेज हैं, तो इसलिए आप हमको पीडीएफ प्रोवाइड कराइए। तो इसी संदर्भ में हमने कंटेंट राइटर हायर किया हुआ है। तो आपको जो पीडीएफ अब दी जाएगी वो काफ़ी हाई क्वालिटी पीडीएफ होगी और इसके लिए आपको एक, एक साल की मेंबरशिप आप अवेल कर सकते हैं और इसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली Current Affairs की जो वीडियो है इसका पीडीएफ फॉर्मेट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप एक साल तक के लिए आपकी वैलिड रहेगी। और साथ ही आपको बता दें कि इसमें आपको वीकली Current Affairs PDF मिलेगी और एक और मंथली पीडीएफ मिलेगी। डेली बेसिस पर पीडीएफ नहीं प्रोवाइड कराई जा रही है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और जो लोग अपने डेली के नोट्स बनाते हैं वो अपने नोट्स बनाते रहिए, वो सबसे अच्छा है। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो चारों कथन पढ़ लेते हैं। Amazonia one is the first Brazilian satellite launched from India. Option B है Amazonia one has a mission life of eight years. Option C है Amazonia one will monitor deforestation in the Amazon region. Option D है P S L V C fifty one Amazonia one is the first dedicated mission of New Space India Limited. देखिए, इसरो के P S L V C fifty one द्वारा लॉन्च की गई ब्राज़ील की इस अमेजोनिया वन सैटेलाइट के बारे में हम पूरी डिटेल आपको पहले ही दे चुके हैं। एक पॉइंट उसमें और ऐड करना था, उसी संदर्भ में ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। तो इसमें जो ऑप्शन आपका सही नहीं है, जो कथन आपका गलत है, वो है option B, Amazonia one has a mission life of eight years. ये इसलिए गलत है क्योंकि जो ये अमेजोनिया वन है इसकी जो मिशन लाइफ है ये चार साल की है। और इसको जो है आपको जैसा कि बताया कि P S L V C fifty one द्वारा लॉन्च किया गया है, कहाँ से? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। और इसके साथ एटीन जो है को पैसेंजर सैटेलाइट्स भी लॉन्च की गई हैं। किस भारतीय महिला पहलवान ने तिरपन किलोग्राम वर्ग में यूक्रेन कुश्ती स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, विनेश फोगाट।
तो ये जो प्रतियोगिता हुई है ये यूक्रेन की कैपिटल कीव में हुई है और इसका नाम रहा है outstanding Ukrainian wrestlers and coaches memorial. तो इसमें 53 केजी की कैटेगरी में जीती हैं, ये आपके लिए जानना चाहिए। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस कैटेगरी में जीता है इन्होंने और गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है, किसे हराया है ये भी पूछ लिया जाता है। तो बेलारूस की रेसलर है वानेसा कालाजिन संकया, तो इनको हराकर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये इकलौती महिला रेसलर हैं जो टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर गई हैं। आगे बढ़ते हैं। भारतीय भूमि बंदरगाह प्राधिकरण यानी the land ports authority of India LPAI, जिसने 1 मार्च 2021 को अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया, का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। और साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर कार्य करती है और ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है कि जिसको कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ना बनाया गया हो या जिसका जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं हो। जो स्टैट्यूटरी बॉडी होती हैं ये पार्लियामेंट एक्ट के द्वारा बनाई जाती हैं। तो ये दो पॉइंट आप याद रखिएगा। साथ ही जो ये land ports authority of India है ये बॉर्डर एरिया पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन, अपग्रेडेशन, मेंटेनेंस का जिम्मा इसी का रहता है। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। और 1 मार्च 2012 में इसकी स्थापना की गई थी, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और इसके चेयरमैन है आदित्य मिश्रा। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान यानी नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने कृषि में कीटों को नियंत्रण करने के लिए AELT उपकरण विकसित किया है। यह संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह संस्थान स्थित है उड़ीसा के कटक में। तो friends ICAR and national rice research institute जो कटक में है, तो इसके साइंटिस्ट ने AELT यानी अल्टरनेट एनर्जी लाइट ट्रैप इस तरह की एक डिवाइस बनाई है और इस डिवाइस का उपयोग खेतों में कीटों को नियंत्रण नियंत्रण करने में किया जाएगा और इस इन्वेंशन के लिए इन वैज्ञानिकों को पेटेंट भी मिल गया है। इस डिवाइस में एक लाइट जलती रहेगी जिसे देखकर कीट वहां जाएंगे और उसमें फंस जाएंगे। तो इससे क्या होगा, फसलों को नुकसान होने से बचाया जा सकेगा। साथ ही फसल उगाने के लिए जो कीटनाशक का उपयोग किया जाता है वो भी अब बिल्कुल तरह से ख़त्म हो जाएगा। संसद टीवी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर CEO कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं रवि कपूर। आपको बता दें कि लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मिलाकर अब एक चैनल बना दिया गया है जिसे अब संसद टीवी के नाम से जाना जाएगा। तो ये जो योजना है इसको मर्ज करने की, ये 2019 में प्रसार भारती के पूर्व सीईओ सूर्य प्रकाश की अध्यक्षता में बनी कमेटी की ओर से की गई थी। और इसका मकसद ये है कि इन दोनों ही जो टीवी चैनल हैं इनके जो इनके संचालन में जो लागत है उसको कटी कटौती करना और जो है इसका प्रबंधन जो है, जो मैनेजमेंट है उसको सुदृढ़ बनाना, उसको जो है मजबूत करना। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि राजीव कपूर ये आईएएस हैं और इनको सीईओ बनाया गया है एक साल के लिए। और जो राज्यसभा सेक्रेटेरिएट ने जो है, जो राज्यसभा टीवी के सीईओ हैं मनोज कुमार पांडे, इनकी सर्विस को टर्मिनेट कर दिया गया है। और लोकसभा टीवी के जो सीईओ हैं मनोज के अरोड़ा, ये भी अपने पद पर बरकरार हैं। और आपको ये भी जानना चाहिए कि लोकसभा टीवी ये 2006 में लॉन्च किया गया था और राज्यसभा टीवी 2011 में लॉन्च किया गया था। आगे बढ़ते हैं। विश्व वन्य जीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे ये किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 3 मार्च को। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इसका इस बार थीम है forest and livelihoods sustaining people and planet. अच्छा, यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट पॉइंट और निकल के आता है, जब आप किसी एग्ज़ाम में इन्वायरमेंट अगर आपका सब्जेक्ट है या फिर जनरल अवेयरनेस का पार्ट है तो वहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है किससे रिलेटेड, जो ये convention on international trade in endangered species and species of wild fauna and flora, जिसे साइट्स बोलते हैं। तो जो ये फ्रेंड्स, ये एक मल्टीलेटरल ट्रीटी है जो कि 3 मार्च 1973 को साइन की गई थी। तो 3 मार्च को की गई थी, इसीलिए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, इस ट्रीटी का मकसद ये था कि जो इंडेंजर्ड प्लांट हैं और एनिमल्स हैं इनको प्रोटेक्ट करना। पोर्ट ब्लेयर में किस शिपयार्ड ने भारतीय नौसेना के लिए डैमेज कंट्रोल सिमुलेटर बनाया है? तो ये बनाया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। तो अभी इसकी आधारशिला रखी गई है। और साथ ही आपको बता दें कि पोर्ट ब्लेयर, तो पोर्ट ब्लेयर में जो है अंडमान एंड निकोबार कमांड है और इसके जो कमांडर इन चीफ हैं ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। डिफेंस की तैयारी जो कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप नोट कर लीजिएगा। अच्छा, एक पॉइंट आपको ये भी जानना चाहिए कि जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है ये भारत की पहली ट्राई सर्विस थिएटर कमांड है जिसको 2001 में बनाया गया था और ये पोर्ट ब्लेयर में। ट्राई सर्विस मतलब आर्मी, नेवी और एयर, ये तीनों की संयुक्त कमांड यहाँ पर स्थित है। और दूसरी ट्राई सर्विस कमांड कौन सी है? स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड, जो कि 2006 में बनाई गई थी। जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे यानी शून्य भेदभाव दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन आयोजित किया जाता है या मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 1 मार्च को। और ये जो है U N A I D S यानी यू एन एड्स के डायरेक्टर मिशेल सिडबी, इनके द्वारा लॉन्च किया गया था 2013 में। और जो ये डे मनाया जाता है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, इसका सिंबल रहता है बटरफ्लाई और इसका इस बार थीम रहा एंड इनइक्वालिटी।
एक मार्च 2021 को नागरिक लेखा दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया? तो ये मनाया गया पैंतालीसवां संस्करण या फिर पैंतालीसवां एडिशन। तो इस मौके पर फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ये चीफ गेस्ट रही और इसमें जो जो और इस फंक्शन में जो मौजूद रहे उनमें रहे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी CAG GC Murmu, expenditure secretary doctor T V Somanathan, controller general of accounts Soma Roy Barman. Friends, ये सभी जो न्यूज़ के साथ जो ये डिटेल्स आती हैं ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। कभी-कभी हम इनको स्किप कर जाते हैं, पर ये कभी-कभी इस तरह के पूछ ले जाते हैं हुज़ हू में, है ना। तो ये भी आप याद रखिएगा कि कौन एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी है, कौन कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स है, कौन कैग है, तो ये सभी आप नोट कर लीजिएगा। भारतीय महिला लीग 2020-21 का आयोजन किस राज्य में होगा? यानी जो इंडियन विमेंस लीग 2020-21 है इसका वेन्यू क्या रहने वाला है? तो इसका वेन्यू रहने वाला है उड़ीसा। और बात यहाँ पर फुटबॉल की हो रही है, ये भी आपको जानना चाहिए। तो ये जो है ये फिफ्थ एडिशन रहेगा और जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है जो कि इसका आयोजन कराता है, इसके प्रेसिडेंट है प्रफुल्ल पटेल। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 2022 में Bharat AFC women's Asian cup ये भी होस्ट करेगा और FIFA under 17 women's world cup ये भी होस्ट करेगा। दोनों ही फुटबॉल से रिलेटेड हैं। ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का उद्घाटन किसने किया? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, डॉक्टर हर्षवर्धन। तो आपको ये भी जानना चाहिए कि जो डॉक्टर हर्षवर्धन है इनके पास तीन मंत्रालय हैं। एक तो ministry of science and technology, दूसरा है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस, तीसरा है ministry of health and family welfare. तो ये जो, जो ये समिट है ये एक मार्च से तीन मार्च तक चली है और इसका जो थीम रहा है ये रहा है ट्रांसफॉर्मिंग लाइफ्स और टैगलाइन रही है bio sciences to bio economy. और इसको जो है department of biotechnology, ministry of science and technology, इन सभी ने मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इंडिया का जो टारगेट है वो ये है कि जो बायो इकोनॉमी है ये 2025 तक 150 बिलियन की जो है बन जाए। जो भारत की बायो इकोनॉमी है ये इतनी वैल्यू वैल्यूएशन की बन जाए। कितनी? 150 बिलियन यूएस डॉलर। निकोलस सरकोजी, जिन्हें भ्रष्टाचार मामले में तीन साल की जेल की सज़ा सुनाई गई है, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं? तो ये हैं फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति। तो इन पर यह आरोप लगा है, आरोप सिद्ध हुआ है कि इन्होंने जो है अपने कार्यकाल में जब ये राष्ट्रपति रहे तो इन्होंने जज को जो है अपनी पावर से इन्फ्लुएंस किया अपने हक में कार्य कराने के लिए। और ये फ्रांस के राष्ट्रपति रहे 2007 से 2012 तक। फिलहाल फ्रांस के राष्ट्रपति हैं एमानुअल मैक्रोन, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जीन कैस्टेक्स, कैपिटल है पेरिस, करेंसी है यूरो।
फुलरटन इंडिया क्रेडिट कंपनी के सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, शांतनु मित्रा। तो जो ये फुल, फुलरटन इंडिया क्रेडिट कंपनी है तो ये एक एनबीएफसी है, यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और इसके सीईओ और एमडी बनाए गए हैं शांतनु मित्रा। निम्नलिखित में से कौन सा भुगतान बैंक यानी पेमेंट बैंक हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक यानी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के रूप में अपग्रेड किया गया है? तो ये किया गया है फिनो पेमेंट्स बैंक। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, यानी अब इसको जो है आरबीआई एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल के अंदर इसको जो है इंक्लूड कर लिया गया है। और अब इसको क्या-क्या बेनिफिट होंगे? पहला बेनिफिट तो ये है कि अब ये आरबीआई से बैंक रेट पर डेट्स एंड लोन्स लेने के लिए एलिजिबल है। साथ ही ये क्लियरिंग हाउस की मेंबरशिप अब एक्वायर इसकी हो गई है। साथ ही ये जो है आरबीआई से फर्स्ट क्लास एक्सचेंज बिल्स इन पर रीडिस्काउंट पा सकता है। और जो फिनो पेमेंट्स बैंक है इसके एमडी एंड सीईओ हैं ऋषि गुप्ता, हेडक्वार्टर्स है मुंबई इन महाराष्ट्र। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि वे सभी बैंक जो कि आरबीआई एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल के अंदर रखे गए हैं इन्हें शेड्यूल्ड बैंक कहते हैं। और शेड्यूल्ड बैंक में कौन सी कैटेगरी है? शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक और शेड्यूल्ड कोऑपरेटिव बैंक्स। अब जो ये शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक हैं इनको पांच डिफरेंट ग्रुप में कैटेगराइज किया गया है, जिनमें पहला है State Bank of India and its associates, दूसरा है नेशनलाइज्ड बैंक, तीसरा है रीजनल रूरल बैंक्स, चौथा है फॉरेन बैंक्स और पांचवा है जो भी प्राइवेट सेक्टर बैंक्स होते हैं ये सभी। अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में कैरोल बर्नेट पुरस्कार किसने जीता? तो ये जीता है नॉर्मन लियर ने। तो ये राइटर हैं और डायरेक्टर भी हैं, तो इन्होंने ये अवार्ड जीता है। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Who inaugurated the India Toy Fair 2021? Narendra Modi. Who rediscovered Khajuraho temples in the year 1838? T S Bird. Kanya Putri is an old doll making tradition from which state? Bihar. Which city is also called town of toys? यानी गोम्बेगला नगरा, चन्नापटना, कर्नाटका। गोलघर और round house is a large granary located in which state? Patna, Bihar. अब देखते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छी लगती है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए। अगर आपको कहीं भी ऐसा लगता है कि आपके लिए यूज़फुल रहा है तो आप इसको लाइक ज़रूर किया कीजिए और शेयर भी कर सकते हैं जिस भी ग्रुप में आप ऐड हुए हों। तो देख लेते हैं असाइनमेंट क्वेश्चन। अगर आपको इनमें से एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें ज़रूर बताया कीजिए। और कई एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जो डेली इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और उनको वाकई में काफ़ी बेनिफिट भी हो रहा होगा और हमको भी अच्छा लगता है जब एस्पिरेंट्स जो हैं कई टाइम से जो है डेली आंसर करते आ रहे हैं। तो उम्मीद है कि आगे भी आप लोग इसी तरह से डेली आंसर करते रहेंगे। ऐसा है ना, अगर आप लोग आंसर नहीं करेंगे तो फिर इसका मकसद ही ख़त्म हो जाएगा, है ना। फिर हम क्या फ़ायदा है अगर असाइनमेंट क्वेश्चन देने का अगर आप लोग आंसर नहीं करेंगे। तो इसलिए आप जो है बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया कीजिए। और आप ये देखिए कि अगर आप डेली आंसर करते हैं तो डेली हम फाइव क्वेश्चंस आपके लिए लाते हैं, तो एक महीने में आपके लिए वन फिफ्टी क्वेश्चंस आपके प्रिपेयर हो जा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए आप जो है इसमें पार्टिसिपेट किया कीजिए। The world N G O day is observed on which date? Which state government has announced a ban on hookah bars? The G twenty summit twenty twenty one will be which edition of the annual event? मतलब ये अब की बार कौन सा संस्करण रहेगा जो जी ट्वेंटी समिट होने वाली है दो हज़ार इक्कीस में, इसका कौन सा संस्करण रहेगा? The rare disease day is observed on the last day of which month? Recently Prime Minister Narendra Modi inaugurated the reconstructed heritage Mary building in which state और यूटी? और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.